अगले पेज में आपको सबसे ऊपर यह सिस्टम आपका यह ओप्शन आपको टैप करना है अब आपको इस वाली पेज में नीचे आना है ठीक है नीचे की साइड आएंगे तो नीचे आपको एक ओप्शन मिल जाता है यह वाला यह मेटा सर्विस मेटा सर्विस का यह ओप्शन टैप करना है अब इसके अंदर आपको जो नीची की साइड में storage and catch का यह option टैप करने है अब यहाँ पर आपको clear catch का option टैप करने है तो आपका catch के similar data यह 0 हो जाता है अब आपको back page पे जाना है अब इसके भी back page पे जाना है आपने जो meta service का option select किया दो ना इसी page में आपको जो ना ऊपर आना है ऊपर आएंगे तो यहाँ पर आपको यह option मिलता है android system इसे टैप करना है इसके अंदर भी आपको storage and catch पे टैप करना है अब यहाँ पर भी आपको clear catch पे टैप करना है तो आपका catch के similar data 0 हो जाता है अब दिखे अगला काम यह करना है mobile phone का system आपको check करना है कि update है या नहीं है पहले phone का internet चालू रखना है इसके बाद phone का setting page ओपन करना है इसमें आपको सबसे ओपर सर्च icon पर tap करना है अब यहाँ पर सबसे ओपर search बार में system update आपको लिखना है दिखे दोस्तों यहाँ पर mobile phone को reset आपको तब करना है जब मेरे बताएवे पिछले process कोई भी काम नहीं करते है तब आपको phone को reset करना है otherwise नहीं करना है phone को reset करने के लिए phone का setting page ओपन करिए सबसे ओपर आपको इस search icon पर tap करना है अब यहाँ पर सबसे ओपर search बार में reset आपको लिखना है नीचे आपको यह option मिलता erase all data factor reset इसे tap करना है आपका phone directly आपको इस setting में लाएगा erase all data पर tap करेंगे तो अगले page में सबसे नीचे erase all data का यह option tap करना है इस आपका phone reset हो जाएगा और आपकी problem solve हो जाएगी लेकिन phone को reset करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है पहली बात ही ध्यान रखने है आपके phone का जो data है ना उसका backup ले लिज़े अपने phone में और दूसरी बात ही ध्यान रखने है आपके phone की Gmail ID और उसका password आपको पहले से note करके रख लेना है ठीक है तो इस दो काम आपको पहले करना है उसके बाद phone को reset करना है तो मेरे बताएवे सारे process आपको use करने से आपकी problem solve हो जाएगी ठीक है